हेलो किसान भाईो स्वागत हैं हमारे एक नए वीडियो में तो किसान भाईो जैसे कि आप सभी को पता है कि आज की खेती मौडरन होती जा रही है फसल की बुवाई से लेकर फसल की कटाई तक सभी चीजे मसीनों के द्वारा होती है और इसी सिलसिले में मैं आपको एक और सांदार मसीन के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसकी सहता से आपकी खेती और भी असान हो जाएगी साथ ही साथ आप इसे अच्छी खासी आमदाने भी कमा सकते हो जी हाँ किसान भाईो मैं बात कर रहा हूँ स्प्रेंग ड्रोन मसीन की जिसकी सहता से आप मात्र साथ से आट मिनाट में एक एकर फसल में दवाई का स्प्रेंग कर सकते हो तो किसान भाई इस वीडियो में मैं इस मसीन के बारे में पूरा डिटेल्स आपको बताऊंगा कि इस मसीन की कीमत क्या है और ये काम कैसे करता है तो दोस्तों वीडियो के अंतक हमारे साथ बने रहीगा और यदि आप हमारे चनल पर नए हो तो चनल को सस्क्राइब भी कर किसान भाई स्टार्ट करते हैं तो किसान भाई सबसे पहले में आपको बता देता हूं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोधी जी दुवारा इस मसीन की मैड इन इंडिया कंपनी को ग्रिन सिग्नल मिल गया है जिससे यदि किसी किसान समू या किसी और गानेज किसान भाई जो मसीन है इसे हेकजा काप्टर मसीन कहते हैं मतलत इसमें टोटल 6 पंखुडिया होती हैं जिसमें पावरफुल पंखे लगे होते हैं और इसी की सहयता से मसीन उपर उड़ता है और अगर बात करें इसकी टंकी की साइच की तो यह अलग-अलग साइच की आती ह जैसे की 10 लिटर, 12 लिटर, 15 लिटर और अधिकतम 25 लिटर तक होती हैं और इसी के सहयच की ऊपर इस मसीन की कीमत भी तैय होता है अब बात करते हैं इसकी बैटरी की तो यहां मसीन है यहां बैटरी चलीत मसीन है और यहां एक बार में चार्ज होने के बाद यहां 15-20 मिनट तक असाने से चलता है और इसकी सबसे बड़ी खास बात यहां है कि यह केवाद 7-8 मिनट में एक एक एकर फसल में दवाई का छुड़काओ कर सकता हैं और साथ ही यहां इस बैटरी की अगर चार्जिंग खतम हो जाती हैं तो इसे मातर के ओला 15 मिनट में ही चार्जिंग भी कर सकते हो या फिर आप इस्ट्रा बैटरी घरी कर सकते हो और इसे आप एक दिन में असाने से 10-12 खेत में दवाई का छुड़काओ कर सकते हो अब बात करते हैं कि आप इस मसीन को कैसे चला सकते हो तो किसान भाई यहां मसीन रीमोर्ट चली मसीन है जिसे आप मैनूवल तो चला ही सकते हो साथ ही इसे आप आटो मोड में भी चला सकते हो किसान भायों अब हम लोग बात करते हैं और आप इसे कैसे रोजगार प्राप्त कर सकते हो इसके बारे में तो किसान भायों मार्केट में इसकी प्राइज 5,5 लाक रुपए से लेकर 9 लाक रुपए तक होती है और इसकी प्राइज इनके टंकी साइज के उपर निर्भर करता है और साथ ही इनके फीचर जो अलग अलग रहते हैं उनके उपर निर्भर करता हैं साथ ही आप इसमें अच 400-500 रुपए प्रती एकड के हिसाब से चार्जेस ले सकते हो और प्रती माहा आप एक अच्छी खासी आमदानी कमा सकते हो और हां किसान भायो मैं मानता हूं कि जो यह मसीन है इनकी प्राइस थोड़ा जादा है यह नॉर्मल किसान के लिए खरिदने में इसे समस्या आ सकती है पर इसमेंं गौर्मन की तरफ से सबसिडी भी मिलता है तो चाहू तो आप इसे खरी सकते हो या फिर नहीं खरीते हो तो किसी अन्या habrाईयो आज के लिए इतने ही आसा है कि आपको यहां जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी आपको यहां जानकारी अच्छी लगी तो वी कुप से बड़ाओाओाओाओाओाओाओाओ